नमस्कार आर लाइब न्यूज में आप सभी का स्वागत है मैं दिव्या शुकला आईए वड़ते हैं खास ख़बर की ओर धशान नती के टापू नुमा पत्तरों में फसे यूबक को थाना लहचूरा पोलिस द्वारा नेश्क्यू कर निकाला गया सकुसर जानकारी के अनुसार धसान नदी के जल इससर अचानक बढ़ने से हभी पोतर रहीम खान उम्रकली 35 वर्स निवासी नैपूरा थाना मौप कंट जिला महोबा नदी के बीच पत्तरों के टापू में फस गये थे जब सुबाचर वाहुद्वारा घटना की सूचरा पर ग्राम प्रधान गुड़ा चंदरभान सिंग परमान ने थाना लहचूरा पोलिस के अलावा प्रसासन को मामले से अफगत कराया सुचरा पर 112 के साथ थाना लहचूरा पोलिस ने मौके पर पहुँच कर ग्रामिणों के सहयोग से रेस्क्यू प्रारंब कर दिया करीम सक्कत के बाद धार में फसे ब्यक्ति को सकुसान निकाल लिया गया कोलिस ने पूश्ताज कर उक्त यूबक को गोड़ा निवासी उसकी मामा की सुपोर्ट कर दिया थाना परवादी लहचूरा धर्मेंद सिंग चोहान के निर्जिसर में पहुची रेस्क्यू टीन में उपनी रिक्षक ज्यानेंदर पटेल, छत्रपाल सिंग चोहान, सरत कुमार, धर्मेंदर पांडे, दीन दयाल, हरी राम का ग्रामेंदु द्वारा रेस्क्यू की सफलता हितु आभाच आए गया ठाना परवादी लहचूर धर्मेंद सिंग चोहान द्वारा, रेस्क्यू में गोता कुर, जैपालवा, सीता राम को इस सहा से कारी के लिए सम्मानित करने के लिए आमंत्रिपी किया गया है मौके पर सहीयोग में ग्राम परधान चंदरवान, सिंग परमार, जाहुर खान, नजीर खान, प्रसान ठाकुर, वीरेन सिंग, मनोर साहु, संत्राम अहरवार, मिथिलेस, हरलाल, प्रमोज समित कई लोग मौजूद रहे समवदतमू के इस राजपूर के साथ पपिन कुमार दिवारी गिरपूर सोलिस ट्रेक्टर का नया सोरूम अब आपके सहर मौरानीपुर में तो आज ही संपर करें राजपल मोटर से, जिनका पता है गुरसराय रोड मौरानीपुर छासी अभी लेने के लिए दिये गए नमबर पर संपर करें